गाजा के अंदर रहने वाले लाखों लोग इस वक्त ये समची नहीं पा रहे हैं कि आखिर वो करें तो क्या करें इसरैल के प्रधान मंत्री बेनेमिन नेतनियाहू ने तो राजश्र के नाम सम्मोधन में ये साफ कर दिया है कि गाजा के 20 लाख लोग अभड जाए क्योंकि हमास के आतंकियों का वो पूरा सफाया करने का टार्गिट तैकर चुके हैं इस समय गाजा के अंदर हर तरफ ढही होई इमारतों के मलबे और धुआं ही धुआं नज़र आ रहा है सड़कों पर अंबुलेंस की गाड़ियां दोड रही है और हालात काफी ज़्यादा खराब नज़र आ रहे है जहां भी हमले हो रहे हैं वहाँ पर फिलिस्तीनी लोगों की भीड जुटकर पूरा मनजर देखकर काप रही है कुछ तजवीरें भी सामने आई है जिसमें गाजा पत्टी में कयामत तूपती नज़र आ रही है गाजा के घरों को पूरी तरह से तहस नहस कर दिया गया है बड़ी बड़ी इमार्तों को बम बरसा कर बरबाद कर दिया गया है पूरी गाज़ा पट्टी इमारतों की कब्रिस्तान नज़रा रही है गाज़ा के अंदर कोहराम मचा हुआ है लाशों पर लाशें गिर रही है लोग रोते हुए नज़रा रही है लाशों को सफेद कफन में ले जाया जा रहा है हमास ने युद्ध तो छेड़ दिया लेकिन अब आखिर इन लाशों की जिम्मेदारी कौन लेगा इसरायल की सेना की प्रवक्ता ने तो पहले ही साफ कर दिया है कि यह हमला फिलस्तीन ने शुरू किया है इसलिए अब गाजा के अंदर गिरने वाली हर लाश की जिम्मेदारी भी हमास को ही उठानी पड़े की गाजा के इलाके में इस वक्त शोक और मातम पसर गया है मरे हुए लोगों के शव यात्राएं निकाली जा रही है इन शव यात्राओं में भी लोग इसरैल से बदला लेने की कस्मे खा रहे है सैक्णों की संख्या में लोगों की मौत होने के बाद भी जंग का जुनून उतरा नहीं है जो लोग लाशों को दफनाने आये थे वो तालियां बजा कर नारे लगा रहे है और इसरैल की बरवादी की कामना कर रहे थे दूसरी तरफ इसरैल ने भी अपने टैंक युद भूमी में उतार दिये है शनिवार को जब हमास के आतंकियों ने इसरैल पर हमला किया था तो ना सिर्फ इसरैल के टैंकों को नश्ट किया था बलकि उन पर चड़ कर जश्ट भी मनाया था लेकिन अब युद के मैदान में इसरैल ने अपने टैंकों को उतार दिया है और इसरैल की प्रधान मंत्री बेनेमिन नेतनियाहू के आदेश पर एक पूर्ण युद का ऐलान कर दिया है इतना खतरनाक युद शुरू हो चुका है लेकिन इसके बावजूद भी इरान के अंदर जश्ट मनाया जा रहा है शनिवार की सोबह जब हमास का बेहत सफल हमला हुआ तो उसके बाद इरान के अंदर भी कट्टरपंथियों ने शाम के वक्त खूब आतिश बाजी की है जो इरान और इसरैल के बीच मौजूद नफरत को दिखाता है इसके अलावा तुर्की के अंदर भी हजारों की संख्या में लोग फिलिस्तीन के समर्थन में सड़कों पर उतर आए है दूसरी तरफ पाकिस्तान से भी लगातार हमास को समर्थन किया जा रहा है पाकिस्तान के अंदर से भी लाखों की संख्या में हमास के समर्थन में ट्वीट हुए है और हैश्टाग सपोर्ट हमास का ट्रेंड करवाया गया है दावी ये किये जा रहे हैं कि अब इसरैल के अंदर 600 से ज़्यादा लोग मारे जा चुके हैं अब सवाल लोटता है कि आखिर आरन डूम इसरैल के लोगों की रक्षा क्यों नहीं कर पाया इस पर IDF की प्रवक्ता की तरफ से एक बयान जारी किया गया है जिसमें आरन डूम को धन्यवाद बोला गया है साथ ही ये कहा गया है कि अगर आरन डूम ना होता तो ये मौत का आखड़ा और ज्यादा हो गया होता दरसल दावा ये है कि इसरैल में जो लोग भी मारे जा रहे हैं उनमें से ज्यादा तर क्लोज फाइट में मरे हैं ना कि रॉकेट हमलों से तरसल आइरन डोम की एकुरिसी 90 प्रतिशत तक मानी जाती है यानि अगर 100 रॉकेट हमले किये जाएं तो 90 तो निश्चित रूप से आइरन डोम के द्वारा रोप दिये जाएंगे लेकिन बागी 10 के जमीन पर गिरने की आशंका से इनकार नहीं किया जा सकता यही वज़ा है कि जब हमास की तरफ से 7000 रॉकेट फायर कर दिये गए तो इस्राइल के लिए अपने लोगों को बचा पाना मुश्किल हो गया को मिला कार दिया है इस्राइल और हमास के बीट चल रही है जंग अब कई हफ्तों तक चलने वाली है ना ही इस्राइल अब जुकने को तयार है और ना ही हमास और ऐसे में अब शांती समझोते की कोई उम्मीद दूर दूर तक नजर नहीं आती है